नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। राजस्थान प्रदेश के सबसे ऊँचे शिखर पर स्थित और सिरोही ज़िले के mount abu में पिछले दिनों हुई बारिश के बाद सर्दी का असर तेज हो गया है, जिसके चलते चल रही शहर में सर्द हवाओं से घूमने आने वाला पर्यटक भी गर्म कपड़ों में लिपटे हुए देखे जा रहे हैं। तो कुछ लोग सर्दी के बचाव को लेकर सड़क किनारे व चाय की थड़ियों पर अलाव तापते हुए दिख रहे हैं। मौसम के परिवर्तन से तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। हिल स्टेशन mount abu में पिछले दिनों दो दिन तक हुई बारिश से अब बदले मौसम से स्थानीय लोगों की दिनचर्या में भी बदलाव देखा जा रहा है और लोग सर्दी से घरों से देरी से बाहर निकलते हुए देखे जा रहे हैं और mount abu में घूमने आने वाले पर्यटक भी चल रही सर्दी हवाओं से होटल में डूबने को मजबूर देखे गए। बारिश के बाद जहाँ आज भी आसमान में बादलों की आवाजाही जारी है, तो कभी आसमान में बादलों के बीच लुका छिपी व धूप खेलने में का दौर जारी है। तो वहीं देखा जा रहा है कि पर्यटक व स्थानीय लोग धूप खिलने के साथ लोग धूप सेकते हुए भी देखे जा रहे हैं। mount abu में लगातार बदले मौसम से देश के विभिन्न राज्यों से पर्यटकों ने बड़ी संख्या में mount abu का रुख किया है और मौसम के बीच पर्यटक नक्की झील में नौकायान कर खूबसूरत फिजाओं के बीच सुंदर नजारे कैमरे भी कैद करते हुए नजर आए हैं, क्योंकि mount abu में इस मौसम में घूमने आने वाला पर्यटक अपने आप को काफी उत्साहित व रोमांचित देखा जा रहा है। यहाँ पर मौसम के बीच जो पर्यटक पर्यटन स्थल के तमाम इलाकों में घूमने का आनंद लेते हैं और वाकई इस मौसम में तमाम इलाकों में घूमकर काफी कुछ अलग ही पर्यटक महसूस करता है। खासकर ऐसे मौसम में यहाँ पर देखने को लेकर अब पर्यटक भी इस बदले मौसम से तमाम इलाकों में भ्रमण कर अपने को आनंदित महसूस कर रहे हैं। mount abu में अचानक सर्दी के बढ़ने से नेपाल मार्केट में और अन्य जगहों पर लगी ऊनी कपड़ों की दुकान पर गर्म कपड़ों की खरीदारी भी बढ़ गई है। वहीं घूमने आने वाला पर्यटक व स्थानीय लोग भी अब ऊनी वस्त्रों की बड़ी संख्या में खरीदारी कर रहे हैं। सिरोही जिला कलेक्टर डॉक्टर भंवरलाल ने जिले के पर्यटन स्थल और सबसे ऊँचे शहर mount abu में अचानक बढ़ी सर्दी को लेकर प्रशासन को भी अलर्ट रहने के निर्देश दिए हैं, जिसको लेकर उपखंड अधिकारी सिद्धार्थ पालानाचामी के निर्देश पर नगरपालिका आबू पर्वत आयुक्त रामकिशोर के नेतृत्व में अधिकारियों व कर्मचारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। साथ ही सर्दी के चलते नगरपालिका की ओर से रैन बसेरे की उचित व्यवस्था कर तमाम व्यवस्था को लेकर अधिकारियों को निर्देश दे दिए गए हैं और रैन बसेरों में आने वाले लोगों को अच्छी सुलभ सुविधा को लेकर पालिका प्रशासन भी अब मुस्तैद हो गया है। साथ ही mount abu में अब अचानक बढ़ी सर्दी से पर्यटकों की आवाज आय भी बढ़ने लगी है और उसको लेकर सुरक्षा व्यवस्था और पार्किंग व्यवस्था को लेकर भी डीएसपी अचल सिंह और थाना अधिकारी को भी निर्देश दे दिए गए हैं।
आपको बता दें कि सर्दियों के दिनों में राजस्थान के कश्मीर कहे जाने वाले mount abu हमेशा सर्दियों के दिनों में सुर्खियों में रहता है और यहाँ पर जिसे जिसे सर्दी भी बढ़ेगी वैसे खुले मैदान व घरों में रखे बर्तनों व अन्य इलाकों में बर्फ ही बर्फ जमती हुई देखी जाएगी, जिसको लेकर पर्यटक भी बड़ी संख्या में mount abu पहुंचते हैं और बर्फ को देखने के लिए पर्यटक भी इस मौसम का इंतजार में जरूर रहते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्द मिलते हैं और खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Janta Darbar News.